Hello everyone, welcome to wifistudy which is a part of Unacademy group. दोस्तों आज के इस GK Quiz में हम देखने वाले हैं जीके के TOP 100 क्वेश्चन आंसर जो कि एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुके हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करिएगा। और देखिए रेलवे कैटेगरी में दोस्तों प्राइस हाइक होने वाले हैं और रेलवे के एग्ज़ाम भी जल्द ही आने वाले हैं। तो जल्दी से स्टूडेंट आप लोग सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर लीजिए और कंप्लीट तैयारी कर लीजिए। जितना भी समय आपके पास बचा हुआ है अभी इसको अच्छे से यूटिलाइज़ कर लीजिए। और आपको जब भी Unacademy पर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना होगा तो मैं आपको बता देता हूँ कि कोड क्या यूज करना है। देखिए जब भी कोड आप यूज करेंगे तो स्टडी टेन कोड ही लगाइएगा। इसमें आपको एसएससी से लेकर यूपीएससी तक के सभी सब्सक्रिप्शन के लिए कोड अवेलेबल है और आप इसको यूज करके ज्वाइन कर सकते हैं। इस चीज़ को याद रखिएगा। और देखिए दोस्तों Unacademy पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही हैं एसएससी कैटेगरी में, एसएससी नॉन टेक्निकल कैटेगरी में। एक तो ढाई बजे होती है दोस्तों और एक रात के ग्यारह बजे होती है। दोनों ही क्लासेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं दोनों ही क्लासेस को जरूर से ज्वाइन कर सकते हैं। और आप मेरा नाम सर्च करके Saurabh Malik या तो फॉलो कर लेना या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और मेरी सभी क्लासेस को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संगठन का जिनेवा में मुख्यालय नहीं है? आपके ऑप्शंस WTO, B option है WHO, C option है ILO, D option है FAO। अगर आपको क्वेश्चन का आंसर पता है तो जल्दी से आंसर बता दीजिए। मेरे प्यारे दोस्तों निम्नलिखित में से किस संगठन का जिनेवा में मुख्यालय नहीं है? वह आपका FAO है, यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। और इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों? 16 अक्टूबर 1945 को इसकी स्थापना हुई थी, तो यह आप याद रखिएगा। ठीक है, चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य हैं? तो अगर आपको आंसर पता है तो जल्दी से आंसर बता दीजिए। मेरे प्यारे दोस्तों अस्थायी सदस्य कितने हैं? तो बिल्कुल सही आंसर क्या है, देखिए 10 तो है अस्थायी यानी कि टेम्परेरी मेंबर, 5 है आपके परमानेंट मेंबर। संयुक्त राष्ट्र में यूएन में दोस्तों कितने? 5 परमानेंट और 10 टेम्परेरी, यानी कि टोटल मेंबर अगर आपसे पूछे जाए तो 15 हो जाएगा। यह भी आप याद रख सकते हैं। ठीक है भाई, चलिए तीसरा क्वेश्चन है, पहले राष्ट्रमंडल खेल कहाँ आयोजित किए गए थे? पहले राष्ट्रमंडल खेल कहाँ आयोजित किए गए थे? फटाफट से आंसर बता दीजिए। मेरे प्यारे दोस्तों पहले राष्ट्रमंडल खेल आयोजित किए गए थे हैमिल्टन कनाडा में। और कब किए गए थे जरा बताइएगा मुझे, कब किए गए थे? 1930 में दोस्तों। तो ये भी याद रखने वाला पॉइंट है, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन आता है कि 2023 क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी किस देश द्वारा की जाएगी?
बताइए। 2023 में क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी किसके द्वारा की जाएगी? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? अरे वाह, बिल्कुल सही आंसर किया है आप सभी ने, इंडिया दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है कि ट्राइफ का मुख्यालय कहाँ है? तो बताइए इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल, अच्छा इसकी फुल फॉर्म भी आप सभी को पता होनी चाहिए। मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। ट्राइफ की आ, फुल फॉर्म है Tata Institute of Fundamental Research, ठीक है ना। चलिए जी नेक्स्ट। अच्छा इसकी स्थापना कब हुई थी, कोई बताना चाहेगा? स्थापना कब हुई थी ट्राइफ की? तो स्थापना हुई थी 1945 में, ठीक है। कब हुई थी? 1945 में दोस्तों स्थापना हुई थी, तो यह आपको याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सही ढंग से मेल नहीं खाता है। आपको बताना है इनमें से सही ढंग से कौन मेल नहीं खाता है। तो इनमें से आपका बताना है कौन सा करेक्टली मैच्ड नहीं है। तो मेरे प्यारे दोस्तों इसमें से कॉलेज ऑफ कॉम्बैट ये देहरादून में नहीं है, ये कहाँ पर है भाई? ये है आपका डॉक्टर अंबेडकर नगर मध्य प्रदेश में पड़ता है, ठीक है ना। तो यह आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, पहली भारतीय फीचर फिल्म कौन सी थी? ध्यान से सुनिएगा मैंने क्या पूछा है। What was the first Indian feature film? तो भारत की पहली फीचर फिल्म थी दोस्तों राजा हरिश्चंद्र। और आपकी पहली बोलने वाली फिल्म कौन सी थी? आलम आरा। पहली बोलने वाली फिल्म आलम आरा। और पहली कलर मूवी कौन सी थी? पहली कलर्ड मूवी कौन सी थी? कृष्ण कन्हैया, ठीक है ना। ये आपकी पहली सॉरी कलर फिल्म थी। तो तीनों याद रखना है, तीनों में कंफ्यूज भी नहीं होना है। अगला क्वेश्चन आता है, भारत की पहली जनगणना कब की गई थी? भारत की पहली जनगणना बताइए दोस्तों। और किसी भी मेरे प्यारे दोस्त को अनअकैडमी पर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है तो वो अनअकैडमी पर जाइएगा, अपना जो भी कोर्स ज्वाइन करना है उसको ज्वाइन करिए और कोड यूज कर लेना स्टडी टेन, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है। भारत की पहली जनगणना दोस्तों की गई थी 1872 में, ठीक है ना, 1872 में की गई थी, यह आपको याद रखना है भाई। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बाण सागर बांध किस नदी पर है? बाण सागर बांध किस नदी पर है?
थोड़ी देर। बाण सागर बांध दोस्तों ये है आपका सोन रिवर पर, यानी कि इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, केंद्र शासित प्रदेशों की सूची भारतीय संविधान के किस अनुसूची में पाई जाती है? केंद्र शासित प्रदेशों की सूची भारतीय संविधान के किस अनुसूची में पाई जाती है? बहुत ही बेसिक सा इजी सा क्वेश्चन है, मेरे हिसाब से सभी स्टूडेंट को इस क्वेश्चन का आंसर पता होना चाहिए। मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि first is the right answer. अगला क्वेश्चन है, मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? मेरे प्यारे दोस्तों मौर्य वंश का अंतिम शासक, शासक कौन था? बृहद्रथ था। ठीक है, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा युद्धों की सही संख्या नहीं है? अच्छा, इसमें एक आपको ये दिख रहा है, इसको भी मैं थ्री कर देता हूँ। अब बताइए, सारे थ्री हो गए ना। Which of the following is not correct number of wars? तो देखिए यहाँ पे जो फोर लिखा था ना, ये आंसर ही लिखा था एक्चुअल में। तो एंग्लो मैसूर वॉर जो है वो तीन नहीं हुए थे, ये चार वॉर हुए थे। कब कब हुए थे दोस्तों? 1766 में। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 1766 में हुआ था, फिर आपका 1780 में हुआ, फिर आपका 1789 में, और उसके बाद 1799 में। तो यह आपको क्या रखना है, याद रखना है मेरे प्यारे दोस्तों। नेक्स्ट है, मनुष्य में किसी अन्य हड्डी के साथ कौन सी हड्डी व्यक्त नहीं की जाती है? बताइए भाई। Which bone is not articulated with any other bone in humans? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हाइड बोन, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी राइट आंसर। दोस्तों नेक्स्ट है, निम्न में से किस नदी का पानी बहते हुए किसी महासागर तक नहीं पहुंचता है? बिल्कुल सही है, आ, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सेरिया ड्राई, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी राइट आंसर। ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट आता है, जागीर और साझा के बीच संक्षेपित अवधि के लिए कौन शासन करता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, अरे वाह क्या बात है, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा सैरियार, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है ना। नेक्स्ट है, राजा मार्तंड वर्मा ने सत्रह सौ उनतीस में केरल, केरल, केरला को एकजुट किया, वह किस साम, सामंती क्षेत्र से थे?
तो ये संबंधित थे ट्रेवनकोर, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। सेशन अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज़ साथ ही साथ लाइक भी करते रहिए, ठीक है ना भाई। नेक्स्ट है आपका जिज मोहम्मद शाही नामक खगोलीय सारणी किससे, किसने बनाई थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजा जयसिंह ने दोस्तों। यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, राजा जयसिंह। बंटू मूल रूप से पाए जाने वाले लोग हैं, काफ़ी सही है। बंटू कहाँ पे पाए जाते हैं दोस्तों? देखिए Bantu originally found in Africa, तो राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट है पूर्वी तिमोर की राजधानी क्या है? What is the capital of East Timor? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर काफ़ी सारे, देखिए जिनको भी आंसर पता होता है कमेंट बॉक्स में बता दे, बता दिया करें। दिल्ली इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाने वाला है। पहला हेलिओस्ट्रिक मॉडल किसने विकसित किया? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कोपरनिकस ने। अच्छा, कब विकसित किया था दोस्तों ये भी तो आपको पता होना चाहिए। तो ये आपका हो जाएगा 1543 में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन से वानर विकासवादी में डमे मनुष्य से सबसे अधिक निकटता से संबंधित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? चिंपैंजीज दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है वह स्थान जहां भूकंप शुरू होता है कहा जाता है। वह स्थान जहां भूकंप शुरू होता है दोस्तों क्या कहा जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, अरे वाह बिल्कुल, फोकस और हाइपर सेंटर यानी कि बोथ, ऑप्शन डी हो जाएगा right answer. Next question is, निम्नलिखित में से कौन सा शहर यूरोप में नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा शहर यूरोप में नहीं है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर मुझे बताइएगा क्या रहेगा।
पोर्टो नोवा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ये आपको याद रखना है। प्राचीन मिस्र के राजा के रूप में जाने जाते थे, प्राचीन मिस्र के राजा के रूप में जाने जाते थे, जल्दी से बताइए। बिल्कुल सही है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फारो, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट इज सिकंदर महान शासक था। देखिए सिकंदर महान जो था ना दोस्तों, मैसेडोनिया यानी कि ग्रीक सिविलाइजेशन का राजा था, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट आता है, जब लाला लाजपत राय ने पुलिस की बर्बरता के आगे घुटने टेक दिए तो उसके खिलाफ क्या प्रदर्शन किया गया? तो मेरे प्यारे दोस्तों उसके खिलाफ क्या प्रदर्शन किया, किया गया था जरा बता दीजिए मुझे। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा साइमन कमीशन। ठीक है, और साइमन कमीशन जो है ये कब स्टार्ट हुआ था दोस्तों? 1928 में। वहीं पर अगर मैं बात करूँ रोलेट एक्ट की तो ये 1919 में आया था। मिंटो मोर्ले रिफॉर्म एक्ट ये आपका 1909 में आया था। ये सारे ही इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में कई बार तो इनके सिर्फ ईयर ही पूछ लिए जाते हैं। और पिट्स इंडिया एक्ट दोस्तों 1784 में आया था, तो ये आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट आता है आरबीआई जिस दर पर वाणिज्यिक बैंकों को अल्पकालीन ऋण देती है उसे कहा जाता है, उसे क्या कहा जाता है? देखिए उसे कहा जाता है रेपो रेट, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर बन जाएगा। अगला आता है निम्नलिखित में से किसे भारतीय नवजागरण के जनक के रूप में जाना जाता है? तो किसे जाना जाता है दोस्तों? अरे वाह, ये जाना जाता है राजा राम मोहन रॉय को, यानी कि ऑप्शन आपका ए राइट आंसर होगा। ठीक है भाई, चलिए जी। नेक्स्ट आता है रूसी लोक आ, लोक लुभावन आंदोलन आरजक अराजकतावाद के संस्थापक सदस्य कौन थे? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा मिखेल बकोइन, यानी कि A is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट है जीरो जीरोफेलिमिया एक कमी से होने वाली बीमारी है।
जीरोफेथेमिया किसकी कमी से होने वाली बीमारी है? रेटिनॉल की हो, कमी से होने वाली बीमारी है ये, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट आता है अजंता की गुफाएं किस काल के दौरान बनाई गई थी? अजंता की गुफाएं दोस्तों किसके दौरान बनाई गई थी? बिल्कुल सही है, अजंता की जो गुफाएं हैं मेरे प्यारे दोस्तों वे बनाई गई थी मौर्य वंश के दौरान, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट आता है मोनोजाइट केरल तटों पर रहता है जिसका उपयोग परमाणु ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए किया जाता है। तो फटाफट आंसर बताइए दोस्तों। अरे वाह, बिल्कुल सही आंसर है। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन हो जाएगा यूरेनियम। जिसको आंसर पता होता है जल्दी से बता दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेडक्लिफ रेखा अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। Radcliffe line is the international border between. देखिए रेडक्लिफ रेखा अंतर्राष्ट्रीय सीमा है दोस्तों किस किस के बीच में? इंडिया एंड पाकिस्तान के बीच में, ये तो आप सभी को पता ही होगा। नेक्स्ट आता है कानून के नियम की अवधारणा संवैधानिक प्रणाली की एक विशेष, अ, विशेषता है। तो आपको बताना है ब्रिटेन, यूएसए, फ्रांस, स्विट्जरलैंड। मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होने वाला है that is option A, Britain is the right answer, ठीक है ना। संविधान का मसौदा तैयार किया गया था, आपको बताना है कब किया गया था दोस्तों। देखिए मसौदा तैयार हो गया था 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, 26 नवंबर सॉरी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। बट ये लागू कब से हुआ था? 26 जनवरी 1950 से। तो यहाँ पे दोनों ही डेट इंपॉर्टेंट है, लागू होने वाली भी और ड्राफ्टिंग की भी, ठीक है। तो इन दोनों में कंफ्यूजन नहीं होना है, बहुत सारे स्टूडेंट इसमें हमेशा गलती करते हैं जबकि क्वेश्चन बहुत ईजी है। कोशिकाओं के अध्ययन संबंधित जीवन विज्ञान की शाखा के रूप में जाना जाता है, तो यह आपका राइट आंसर हो जाएगा cytology. Option A is the right answer. Next question is निम्नलिखित में से कौन सा एक पूर्ण मैच है?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा एंथ्रोस्क्लेरोसिस यानी कि ब्लॉकेज ऑफ आर्टरीज। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चूक का सिद्धांत किसने पेश किया था? दोस्तों चूक का सिद्धांत किसने पेश किया था, जल्दी से बताइए। बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं आप लोग मेरे प्यारे दोस्तों, और इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा that is option Lord Dalhousie, यानी कि सी राइट आंसर होगा आपका। नेक्स्ट आता है, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे मेरे प्यारे दोस्तों? यह आपका राइट आंसर कौन हो जाएगा? बिल्कुल सही है, बी आर अंबेडकर, यानी कि ए राइट आंसर होने वाला है। सेबी में स्थापित किया गया था, SEBI was set up in, SEBI was set up in which year? SEBI जानते हो ना, security exchange board of India, security exchange board of India. SEBI regulate करता है दोस्तों शेयर मार्केट को। ऑप्शन हो जाएगा 1988। नेक्स्ट आता है, नीली क्रांति किससे संबंधित है? नीली क्रांति का संबंध किससे है? देखिए नीली क्रांति का संबंध दोस्तों किससे है? फिश प्रोडक्शन से। ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, पिता के रूप में किसे जाना जाता है? पिता के रूप में किसे जाना जाता है? Who is known as the father of Indian unrest. इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक को जाना जाता है। नेक्स्ट है, डायरेक्टर सॉरी डायरेक्ट टैक्स का मुख्य प्रमुख सॉरी मुख्य प्रभाव है, यानी कि आपसे पूछा जा रहा है main effect of direct tax is on. अगर मैं बात करूं डायरेक्ट टैक्स की दोस्तों, डायरेक्ट टैक्स वह टैक्स होता है जिस पे इम्पोज किया जाए वही उसका पेड करे, और इनडायरेक्ट टैक्स वह होता है जिस पर इम्पोज किया जाता है वो पेड ना करके कोई तीसरा बंदा उसे पेड करे, ठीक है ना। एग्जाम्पल दोनों के दे देता हूँ। डायरेक्ट टैक्स का बेस्ट एग्जाम्पल है इनकम टैक्स, अगर इनकम टैक्स आप पे लगाया गया तो आप ही पेड करेंगे। इनडायरेक्ट टैक्स का बेस्ट एग्जाम्पल है आप जो भी खाने के प्रोडक्ट खरीदते हैं वो प्रोडक्ट पे लगते हैं, बट बाद में पेड कौन करता है, कंज्यूमर पेड करता है। तो ये सारे इनडायरेक्ट टैक्स हो जाएंगे फूड वाले जितने भी हैं। नेक्स्ट आता है, भारतीय रिजर्व बैंक के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? पहले भारतीय गवर्नर, वो the first Indian governor of the Reserve Bank of India. तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
अरे वाह क्या बात है। इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सी डी देशमुख। ठीक है, C D Deshmukh is the right answer. और ये कब बने थे दोस्तों? 1943 में ये बने थे। नेक्स्ट है, किवन एक कार्बनिक यौगिक के अपघटन की एक प्रक्रिया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? एंजाइम्स, यानी कि B is the right answer. अगला क्वेश्चन है, भोपाल गैस त्रासदी के रिसाव के साथ जुड़ा हुआ है। भोपाल गैस त्रासदी के रिसाव के साथ जुड़ा हुआ है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा मिथाइल आइसोसाइनेट, यानी कि D is the right answer, जो कि कब? 1984, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, करो या मरो भारत के स्वतंत्रता संग्राम में कौन से आंदोलनों से संबंधित है? करो या मरो के भारत स्वतंत्रता संग्राम में कौन से आंदोलन से संबंधित है? तो क्विट इंडिया मूवमेंट इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ठीक है ना। और क्विट इंडिया मूवमेंट दोस्तों आपका 1942 में शुरू हुआ था। खिलाफत मूवमेंट 1919 और आपका नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट 1920 और बाकी अगर मैं डांडी मार्च की बात करूँ तो 1930, याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है, भारत में पहली तेल रिफाइनरी की स्थापना की गई थी कहाँ पर? दोस्तों भारत की पहली जो रिफाइनरी तेल की स्थापना की गई थी वो डिगबोई में की गई थी। ठीक है ना, सी राइट आंसर होगा 1901 में। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, भारत के काली क्रांति किस उत्पादन के निर्माण से संबंधित है? भारत में काली क्रांति किस उत्पादन से उत्पादन के निर्माण से संबंधित है? तो यहाँ पे जो सही आंसर होगा मेरे प्यारे दोस्तों, that is option B, crude petroleum से। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या के अध्ययन को कहा जाता है। जनसंख्या के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डेमोग्राफी। क्या कहा जाता है? डेमोग्राफी दोस्तों राइट आंसर बन जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा राजकोषीय नीति का साधन नहीं है? Which one of the following is not a instrument of fiscal? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ओपन मार्केट ऑपरेशन। ठीक है ना। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार के राजनीतिक अधिकारियों की नियुक्ति और बर्खास्तगी कौन करता है? तो द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. कौन करता है दोस्तों? भारत का राष्ट्रपति। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि है, the period of the eleventh five year plan is.
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 2007 से 2012। ऑलराइट, 2007 से 2012। अगला क्वेश्चन है, curd is sour due to the presence of curd, sorry curd is a sour, curd खट्टी क्यों होती है आपको बताना है। कर्ड के खट्टी होने के पीछे रीजन है लैक्टिक एसिड, ठीक है ना, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, खैबर दर्रे किन देशों में जुड़े हुए हैं? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान। क्या होगा दोस्तों right answer? Afghanistan and Pakistan. हाँ यही सही है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, एशियाई देश इजराइल की राजधानी क्या है? ये तो पता ही होगा सभी को। एशियाई देश इजराइल की राजधानी दोस्तों यरूशलेम है, यानी कि इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट है, शेयर धारकों द्वारा कंपनियों के बीच मुनाफे के वितरण को क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वह आपका डिविडेंड होगा, लाभांश होगा। नेक्स्ट है, सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? Simlipal biosphere reserve is located in which state? तो उड़ीसा राइट आंसर होगा, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट इज दूध से दही किस बैक्टीरिया के किण्वन द्वारा बन, आ, बनता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Lactobacillus is the right answer, ठीक है ना। लैक्टो शब्द आते ही आप समझ समझिए कि दूध से रिलेटेड बात की जा रही है, दूध के प्रोडक्ट से रिलेटेड। भारत का परमाणु ऊर्जा आयोग किस वर्ष में स्थापित किया गया था? Atomic energy commission of India was establish in which year? तो ये 1948 में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट है, गुणसूत्र निम्नलिखित में से किससे बने होते हैं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा क्रोमेटिन से बने होते हैं, यानी कि ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। पीढ़ियों में वंशानुगत चरित्र के हस्तांतरण की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अनुवांशिकी, D is the right answer. Next है, भारत में ब्रिटिश सरकार के किस कार्रवाई के कारण स्वदेशी आंदोलन का आयोजन किया गया था? मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बंगाल विभाजन is the right answer. Next है, ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कर्णम मल्लेश्वरी, यानी कि B is the right answer. Vijay Smarak Vijay Stambh Rajasthan के किस शहर में स्थित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर हो जाएगा चित्तौड़, यानी कि D is the right answer. Next है, भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी निम्नलिखित में से कौन सी है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा कंचनजंगा। ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद समानता के अधिकार से संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा article 14 to 18 is the right answer. Next है, अगरतला किस उत्तर पूर्वी राज्य की राजधानी है? तो अगरतला जो है वो किस उत्तर पूर्वी राज्य की राजधानी है दोस्तों? ये त्रिपुरा की राजधानी है। नेक्स्ट है, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप उत्तरी की ओर से किस महासागर से घिरा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आर्कटिक ओशन से। नेक्स्ट है, किसी दिन सॉरी किसी दिए गए बहु रंग की स्थायी तीन आयामी तस्वीर रिकॉर्ड करने की तकनीक कहलाती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा होलोग्राफी। ठीक है, तो मेरे हिसाब से अभी नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। ये सत्तर क्वेश्चन की पीडीएफ थी, अब नेक्स्ट पे आते हैं। प्लीज़ एक बार लाइक कर दीजिए जो भी स्टूडेंट यहाँ तक अभी तक देख चुका है इस क्लास को। तो आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? और आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता होगा तो आपको क्या करना है, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है, वीडियो को लाइक भी ज़रूर करना है। मेरे प्यारे दोस्तों, ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है साहित्य यानी कि लिटरेचर के क्षेत्र में। इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है भाई, ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन था आज के प्रैक्टिस सेट का। दूसरा क्वेश्चन आता है, कबीर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? आज बहुत सारे क्वेश्चन मैं आपको पुरस्कार से रिलेटेड कराने वाला हूँ। ठीक है, तो कबीर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है दोस्तों?
बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा प्रमोशन ऑफ कम्युनल हार्मनी, यानी कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। ओके, चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, खेलों के कोच इनमें से कौन सा पुरस्कार प्राप्त करते हैं? खेलों के जो कोच होते हैं दोस्तों, इनमें से कौन सा पुरस्कार प्राप्त करते हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, अरे वाह बिल्कुल सही है, द्रोणाचार्य अवार्ड। कौन सा अवार्ड दोस्तों? द्रोणाचार्य पुरस्कार प्राप्त करते हैं। आपका अगला क्वेश्चन आता है, किस वर्ष में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार शुरू हुआ? किस वर्ष में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार शुरू हुआ? आंसर पता तो जल्दी से बताइए। ये शुरू हुआ था 1954 में, 1954 में शुरू हुआ था। 1954 is the right answer, national film award. अगला क्वेश्चन, <clears throat> पुरस्कार जो कृषि के क्षेत्र में दिए जाते हैं, जल्दी से बताइए। कृषि के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार बोरलोंग पुरस्कार दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ऑल राइट, चलिए नेक्स्ट आता है, इनमें से कौन सबसे अलग है? इनमें से कौन सा सबसे अलग है? देखिए इनमें सबसे अलग दोस्तों कौन सा है? वीर चक्र है। क्यों अलग है? क्योंकि ये बैटल फील्ड में दिया जाने वाला पुरस्कार है, इसलिए ये अलग है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स, इनमें से कौन सा अलग है? ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आता है, कौन सा पुरस्कार विश्व आर्थिक मंच द्वारा दिया जाता है? कौन सा पुरस्कार विश्व आर्थिक मंच द्वारा दिया जाता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों कौन सा पुरस्कार है जो विश्व आर्थिक मंच द्वारा दिया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा क्रिस्टल अवार्ड, यानी कि A is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, आजीविका अधिकार पुरस्कार स्थापित किया गया। आजीविका अधिकार पुरस्कार स्थापित किया गया था किस वर्ष में? <clears throat> मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा 1980 में। ठीक है, 1980 में किया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारत के नागरिकों को दिया जाने वाला सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार कौन सा है? भारत के नागरिकों को दिया जाने वाला सबसे सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार कौन सा है दोस्तों? हाईएस्ट यानी कि तो यहाँ पे राइट आंसर होगा भारत रत्न। ठीक है, भारत रत्न पुरस्कार जो है वो भारत के नागरिकों को दिया जाने वाला हाईएस्ट यानी कि सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है, सभी को पता होना चाहिए। निम्नलिखित में से किस पुरस्कार को वैकल्पिक नोबेल पुरस्कार के रूप में जाना जाता है? तो जल्दी से बताइए दोस्तों, which of the following prize is also known as the alternative Nobel prize. यहाँ पे जो सही आंसर होगा that is option D, right livelihood award, यानी कि डी राइट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट है, मैग्सेसे पुरस्कार दिया जाता है, मैग्सेसे पुरस्कार दिया जाता है, तो मैग्सेसे पुरस्कार दिया जाता है मेरे प्यारे दोस्तों किस गवर्नमेंट यानी कि किस आ, किस देश द्वारा? तो फिलीपींस द्वारा दिया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, मेरलिन पुरस्कार दिया जाता है किसको दिया जाता है? मेरलिन जो अवार्ड है वो किसको दिया जाता है दोस्तों? डॉक्टर को, मैजिशियन को, ऑथर को, या इनमें से कोई नहीं? देखिए मेरलिन पुरस्कार दिया जाता है मैजिशियन को। तो यह याद रखने वाले क्वेश्चन है, कई स्टूडेंट इसको गलत कर देते हैं और एग्जाम में कई बार आ चुका है। अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार किस वर्ष स्थापित किया जाता है या किया गया था, सॉरी। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा 1968 में। अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार की स्थापना दोस्तों 1968 में की गई थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, सर्वश्रेष्ठ मिलिट्री डेकोरेशन पुरस्कार कौन सा है? Highest military decoration award is, तो ये कौन सा हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों? बहुत ही अच्छा किया आप लोगों ने आंसर यहाँ पे। जितने भी स्टूडेंट परमवीर चक्र आंसर लगा रहे हैं तो वह बिल्कुल सही है, Paramvir Chakra is the right answer. वह पुरस्कार जो पत्रकार को उनके आर्थिक सहायता के लिए दिया जाता है, तो यह पुरस्कार दोस्तों कौन सा है? अपन मेनन मेमोरियल अवार्ड। ठीक है ना, तो right answer is option A. दोस्तों नेक्स्ट है, विश्वकर्मी राष्ट्रीय पुरस्कार किस मंत्रालय द्वारा दिया जाता है?
तो ये दिया जाता है विश्वकर्मी राष्ट्रीय पुरस्कार किस मंत्रालय द्वारा जाता है? मिनिस्ट्री ऑफ लेबर द्वारा दिया जाता है। Option B is the right answer. इनमें से कौन इंदिरा गांधी राष्ट्रीय एकता पुरस्कार के विजेता है? इनमें से कौन इंदिरा गांधी राष्ट्रीय एकता पुरस्कार के विजेता है? मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पे राइट आंसर होगा अरुण आसफ अली, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, इनमें से कौन कला, संस्कृति और शिक्षा के लिए दयावती मोदी पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति हैं? तो ये कौन व्यक्ति हैं दोस्तों? अमिताभ बच्चन, यानी कि B is the right answer. Saraswati Samman किस क्षेत्र में दिया जाता है? संस्कृत जो सम्मान है is given to which field? तो आप थोड़ा सा अगर तुक्का भी लगाएंगे, कॉमन सेंस भी यूज करेंगे, तब भी आप आंसर सही कर सकते हैं। साहित्य यानी कि लिटरेचर के क्षेत्र में सरस्वती सम्मान दिया जाता है। नेक्स्ट है, शस्त्र रामानुज पुरस्कार किससे संबंधित है? दोस्तों ये आ, किससे रिलेटेड है? यंग मैथमेटिशियंस, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आता है, सर्वश्रेष्ठता के लिए कैनिन्स पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो कैनिन्स जो पुरस्कार है ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? दोस्तों ये दिया जाने वाला है फिल्म क्षेत्र में, यानी कि ए आपका राइट आंसर रहने वाला है। पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में अद्भुत प्रदर्शन के लिए दिया जाता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर होगा that is option C, literature and journalism. Literature and journalism is the right answer. Booker पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? बुकर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो Booker prize is given to the field of, बिल्कुल सही दोस्तों, फिक्शन के क्षेत्र में दिया जाता है। फीफा पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है?
F I F I, ये फीफा वो फुटबॉल वाला नहीं है दोस्तों, ठीक है ना, फीफी होगा वैसे तो ये। इसका राइट आंसर हो जाएगा परफ्यूम्स के क्षेत्र में दिया जाता है, फीफी। ओके, नेक्स्ट आता है यूनेस्को का प्रिक्स जूल्स बर्न पुरस्कार दूरदर्शन के किस सीरियल को दिया गया? तो ये दिया गया था टर्निंग पॉइंट के लिए। किसके लिए दोस्तों? Turning point is the right answer. चलिए नेक्स्ट आता है अकबरनामा पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? Akbarnama book is authored by, Akbarnama book लिखी गई थी अबुल फजल के द्वारा। यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखी गई है? तो यहाँ पे दोस्तों जो पुस्तक है हंग्री स्टोन्स, ये रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखी गई है और काफ़ी इम्पोर्टेंट है ये क्वेश्चन, याद रखिएगा। नेक्स्ट है सुटेबल बॉय किसके द्वारा लिखी गई है? सुटेबल बॉय किसके द्वारा लिखी गई है? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा दैट इज ऑप्शन बिल्कुल आ, विक्रम सेठ के द्वारा। D is the right answer. Next है, निम्नलिखित में से कौन लिलियम शेक्सपियर की कृति नहीं है? बताइए भाई। मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? अरे वाह, बिल्कुल करेक्ट आंसर किया है और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सीजर एंड क्लियोपेट्रा, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा डी राइट आंसर। नेक्स्ट है ethics for the new millionaire पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? ये पुस्तक लिखी गई है दलाई लामा के लिए, यानी कि सी राइट आंसर होने वाला है। अबुल कलाम आज़ाद की किताब है, अबुल कलाम आज़ाद की किताब का नाम बताइए। तो ये किताब का नाम है India wins freedom, India wins freedom. निम्नलिखित में से कौन विलियम शेक्सपियर की कृति नहीं है? आई थिंक ये वाला क्वेश्चन हो चुका है। लाइफ ऑफ सैमुअल जॉनसन, यहाँ पे राइट आंसर होगा, ये हो चुका है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आता है, आ, Kashmir a tragedy of errors पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये जो पुस्तक है दोस्तों ये लिखी गई है तलवीर सिंह द्वारा। किसके द्वारा? तलवीर सिंह, यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा George Burden sorry George Bernard Shaw का काम नहीं है? देखिए इनमें से जॉर्ज बर्नार्ड शॉ का काम नहीं है मैजिक माउंटेन, ठीक है ना, तो ये आपका राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। इसमें आपको बुक और ऑथर्स मैच करने हैं, तो बताइए इनमें से कौन सा सही आंसर होगा बुक और ऑथर्स मैच करने में। देखिए इस क्वेश्चन का मेरे प्यारे दोस्तों क्या होगा राइट आंसर? अरे वाह, बिल्कुल सही है। जो भी स्टूडेंट यहाँ पे बी आंसर लगा रहे हैं वो बिल्कुल सही है, B is the correct answer. Next है the story of my experiments the truth पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? The story of my experiments with truth book is authored by, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? महात्मा गांधी द्वारा। ये आप सभी को पता ही होगा, है ना। नेक्स्ट है आ, रामायण किसके द्वारा लिखी गई? बिल्कुल दोस्तों, रामायण लिखी गई है महर्षि वाल्मीकि द्वारा। Right answer is option A. Next है क्रिसेंट मून पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? ये बुक लिखी गई है रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा दोस्तों, ठीक है ना भाई। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन रविन्द्रनाथ टैगोर की कृति नहीं है?
कौन सी रविन्द्रनाथ टैगोर की कृति नहीं है? Friends and foes is the right answer, ये आपका राइट आंसर रहने वाला है। माई ऑन बोसवेल पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? माई ऑन बोसवेल पुस्तक is authored by, book is authored by, ये बुक लिखी गई है एम हिदायतुल्ला, यानी कि डी राइट आंसर होगा। ठीक है ना भाई। निम्नलिखित में से कौन अरुंधति रॉय का काम है? यहाँ पे राइट आंसर होगा the algebra of infinite justice. ठीक है, the algebra of infinite justice is the right answer. The merchant of Venice किसने लिखी है? द मर्चेंट ऑफ वेनिस किसने लिखी है? बिल्कुल मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा विलियम शेक्सपियर ने। Right answer is B. Next है मैच द फॉलोइंग, यहाँ पे वर्क एंड ऑथर्स यहाँ पर भी आपको मैच करने हैं, तो बताइए इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट ने बिल्कुल ये दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, Unhappy India Lala Lajpat Rai, Two Lives and Bird Mulk Raj Anand, Unto the Last John Ruskin, View from the UN U Thant, ये आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मिन काम आ, किसके द्वारा लिखी गई है? मिन काम किसके द्वारा लिखी गई है? ये एडोल्फ हिटलर के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। दोस्तों कादम्बरी किसके द्वारा लिखी गई है? कादम्बरी किसके द्वारा लिखी गई बुक है? तो ये लिखी गई है बाणभट्ट द्वारा, यानी कि इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। विलियम शेक्सपियर की प्रसिद्ध कृति कौन सी है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा जूलियस सीजर, यानी कि डी राइट आंसर होगा। Life of Pi written by, Life of Pi दोस्तों ये बुक लिखी गई है यान मार्टेल के द्वारा, यानी कि ए यहाँ पे राइट आंसर रहने वाला है। यहाँ पे बुक और ऑथर को दोबारा से मैच करना है तो जल्दी से करिए।
तो ये आपने आई थिंक मैच कर लिया होगा और इसका सही आंसर ऑप्शन बी होगा। ठीक है, पहले का आपका सेकंड हो जाएगा, बी का आपका थर्ड हो जाएगा और सी का आपका fourth and last is first. Next question है, Ignite Mind was authored by. Ignited Minds की पुस्तक APJ Abdul Kalam right answer होगा और मुझे लगता है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट ने यही आंसर लगाया है। ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है किसकी वसीयत पर नोबेल पुरस्कार दिया जाता है? तो अल्फ्रेड नोबेल दोस्तों राइट आंसर होगा। ठीक है, अल्फ्रेड नोबेल ने किसका आविष्कार किया था? What did Alfred Nobel invent? तो दोस्तों डायनामाइट इस क्वेश्चन का क्या होगा? राइट आंसर होगा। Dynamite is the right answer. Next है नोबेल पुरस्कार कब दिया जाता है? तो नोबेल पुरस्कार कब दिया जाता है? On tenth December every year. ठीक है, ये आपको याद रखना है। नोबेल पुरस्कार देना कब शुरू किया गया? नोबेल पुरस्कार कब देना कब शुरू किया गया? 1901 इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। सबसे पहला नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? तो William Roentgen is the right answer. कौन कौन से देश नोबेल पुरस्कार प्रदान करते हैं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा दोस्तों नॉर्वे एंड स्वीडन। निम्न में से किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता है? तो मैथमेटिक्स के क्षेत्र में नहीं दिया जाता है। निम्न में से किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता है? फिर से एक क्वेश्चन है। तो जेनोसाइड इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहने वाला है। रसायन विज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार किसे मिला? तो Van't Hoff is the right answer. ठीक है, साहित्य में प्रथम नोबेल पुरस्कार किसे मिला?
तो Sulli Prudhomme is the right answer, ये भी आपको याद रखना है। शांति में प्रथम नोबेल पुरस्कार किसे मिला? हेनरी डोनट इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। भौतिक विज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार किसे मिला? डब्ल्यू सी रेंगटन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। शरीर विज्ञान तथा आयुर्वेद, आयुर्विज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार किसे मिला? Von Behring is the right answer. Nobel स्मृति में अर्थविज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार कब मिला? On three hundred anniversary of serving Reichsbank, यानी कि 1968, ये आपका राइट आंसर होगा। नोबेल स्मृति में अर्थ विज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार किसे मिला? तो Ragnar Frisch and Jan Tinbergen is the right answer. Nobel पुरस्कार में कितनी धनराशि दी जाती है? 9 मिलियन स्वीडन कौन, यानी कि 7.3 करोड़ रुपीस। नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो Rabindranath Tagore is the right answer दोस्तों। एंड नेक्स्ट है, भौतिक विज्ञान में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो सी वी रमन, जिनको 1930 में मिला था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शांति में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर शांति में प्रथम भारतीय, सॉरी ऑप्शंस गलत हो गए हैं, ठीक है, राइट आंसर दोस्तों रविन्द्रनाथ टैगोर हो जाएगा। ठीक है, रविन्द्रनाथ टैगोर, ये ऑप्शंस गलत है। नेक्स्ट है, अर्थ विज्ञान में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? अमर्त्य सेन, जिनको 1998 में मिला था, 1998। हाल ही में नोबेल पुरस्कार पाने वाले भारतीय कौन हैं?
दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कैलाश सत्यार्थी, बिल्कुल सही है दोस्तों। इनको 2014 में पीस के क्षेत्र में दोस्तों ये मिला है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट पीडीएफ पे चलते हैं और अभी क्लास कंटिन्यू रहेगी। प्लीज़ एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिए। मैक्सिमम क्वेश्चंस कराने की मेरी पूरी कोशिश है, आप भी पूरा सेशन देखिएगा, बहुत मज़ा आने वाला है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। दोस्तों सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइए कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन रखिए ताकि वीडियो के notifications आपको मिलते रहें। और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, अपना ख्याल रखिए। और किसी को भी Unacademy पर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है तो ये कोड आप यूज कर सकते हैं, study ten without any space. चलिए भाई मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, bye bye, take care everyone.